दोस्तों, हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट के विस्फोट के बाद में adani group बिल्कुल ताश के पत्तों की तरह ढह गया है। सभी स्टॉक्स लगातार गिरने में लगे हुए हैं, कुछ एक स्टॉक्स को छोड़ के जो कहीं ना कहीं से बाउंस शो करने की कोशिश कर रहे हैं, बट ऑलमोस्ट सभी स्टॉक्स गिर रहे हैं। इन्वेस्टर्स के मन में बहुत ही ज्यादा डर का माहौल है कि क्या उसमें बने रहना चाहिए या एवरेज करना चाहिए या होल्ड करना चाहिए या निकल जाना चाहिए, क्या इस ग्रुप में कोई अपॉर्चुनिटी बन सकती है। हिंडनबर्ग ने तो अट्ठासी सवाल पूछे, बट यहाँ आठ सवाल मैंने आपकी तरफ से इस वीडियो में रखे हैं ताकि आपको समझ में आए कि आपका फाइनल डिसीजन क्या हो सकता है। इस वीडियो को बहुत ही ध्यान से बनाया गया है दोस्तों, बहुत ही मेहनत की गई है। इस वीडियो को बनाते हुए तीन दिन हो गए हैं। कहीं ना कहीं कभी कुछ एडिटिंग करनी पड़ रही है, कभी कुछ काटना पड़ रहा है, कभी कुछ डालना पड़ रहा है, ताकि आपके सामने एक बेस्ट वीडियो लाने की कोशिश करूँ। जो इन्फॉर्मेशन यहाँ शेयर कर रहा हूँ आप उससे शायद पसंद करें। क्या ये गोल्डन अपॉर्चुनिटी है adani stocks को बाय करने की, जो आपके दिल का सवाल सबके मन में चल रहा होगा कि इतना गिर गया है, सेवेंटी परसेंट तक स्टॉक्स क्रैश हो गए हैं, तो क्या हमें यहाँ पे अदानी के स्टॉक्स खरीदने चाहिए? दूसरा सवाल आप यहाँ डिस्कस करेंगे कि फेयर वैल्यूएशन क्या है। फंडामेंटल्स के बिहाफ पे अगर देखें तो कंपनी धराशायी हुई। कंपनी में कहा जाता है कि पी बहुत हाई है, ओवर वैल्यूड है, जिसकी वजह से स्टॉक्स को गिरना चाहिए। ऐसा ही हिंडनबर्ग ने कहा कि पचासी परसेंट तक स्टॉक्स गिर चुके हैं, उनका भी एक ट्रैक रिकॉर्ड है, उसको भी देखने की कोशिश करेंगे। कौन है हिंडनबर्ग वाले, क्या कर रहे हैं, क्यों कर रहे हैं, पहले क्या किया है, क्या करने वाले हैं, तो नहीं मालूम है, बट हाँ कोशिश करेंगे कि ये देखने के लिए कि क्या हम उन पर एक ट्रस्ट कर सकते हैं, नहीं कर सकते। पूरा देखिएगा वीडियो को प्लीज, अंत तक देखिएगा। और अंत में आपके लिए इतनी जबरदस्त शीट आपके लिए बनाई है मैंने, जहां पे ये कोशिश कर रहा हूं बताने की क्या स्टॉक वाकई और गिर सकते हैं या एक रीबाउंड होने के चांसेस है। तो वीडियो को पूरा देखिएगा। कोई भी बाइंग सेलिंग एडवाइस इस वीडियो में नहीं दे रहा हूं, मेरा आउटलुक है। दोस्तों एक और रिक्वेस्ट आपसे कहूंगा, इस वीडियो को अभी डाउनलोड पे क्लिक कर दीजिए। डाउनलोड का बटन आपको इस वीडियो के नीचे दिख रहा होगा, डाउनलोड कर लीजिए, दोस्तों में शेयर कर दीजिए, क्योंकि हो सकता है ये वीडियो किसी को पसंद आए और कुछ भी पॉसिबिलिटी की प्रेशर हो कि वीडियो को डिलीट कर दिया जाए यूट्यूब से, तो इससे पहले वीडियो डिलीट हो। मैं आपसे चाहूंगा कि इस वीडियो को डाउनलोड कीजिए, शेयर करके रखिए ज्यादा से ज्यादा लोगों में, ताकि ये वीडियो का कंटेंट है आप लोगों की मदद कर सके। Third question in this video we will discuss is कि how much Adani stocks will crash, कितना और गिर सकते हैं। चौथा सवाल आपका रहेगा कि क्या stock market क्रैश करेगी इस अदानी क्लैश की वजह से। पांचवा सवाल रहेगा क्या बैंकिंग सिस्टम कोलैप्स कर जाएगा हिंदुस्तान में। ये सबके मन के सवाल है। आठ सवाल निकाले आप लोगों की तरफ से। कोई और सवाल तो कमेंट सेक्शन में जरूर कीजिएगा, मैं उसके ऊपर भी वीडियो इस पे जरूर बनाऊंगा। पहले भी तो वीडियो बना चुका हूं, आई बटन पे उनके आपको टाइटल आ रहे होंगे, आप देखना चाहते तो उन वीडियोस को पहले भी देख चुके हैं, देख सकते हैं दोबारा से। मैं किसी के लिए भी प्रो या कॉन होकर वीडियो नहीं बना रहा हूं, मैं चाहता हूं कि इन्वेस्टर क्या करे उसका सवाल मैं इस वीडियो में आपके सामने रख रहा हूं। छठा सवाल रहेगा कि कौन से स्टॉक्स बेस्ट हैं adani group में अब खरीदने के लिए। सातवां सवाल रहेगा क्या होल्ड करें, एवरेज करें, बाय करें या सेल करें। And last but not the least, अगर ब्लू चिप का ऐसा हाल हो रहा है तो हमें stock market में भरोसा कहां करना चाहिए? क्या हमें स्मॉल कैप पे जाना चाहिए क्या हमें मिड कैप पे रहना चाहिए या हमें पेनी स्टॉक्स को ढूंढना चाहिए मल्टी बैगर बनने के लिए? तो ये सभी सवाल आपके रहेंगे। वीडियो में आगे बढ़ते हैं दोस्तों, और वीडियो को प्लीज अभी एक लाइक प्रेस कर दीजिए ताकि मैं मोटिवेट हो जाऊं आपकी फीडबैक को देख। hindenburg research का ऐसा तहलका हुआ कि जहां हिंदुस्तान का एक आदमी जो वर्ल्ड में third richest man on the world रहा, अब जाके कहीं ना कहीं पंद्रहवें स्थान में, और शायद जब तक ये वीडियो आपके सामने आएगी हो सकता है उसके नीचे भी जा चुके हों, कुछ कह नहीं सकते। ये बड़ा जबरदस्त इफेक्ट इसके ऊपर रहा। अगर बात करें कि अभी तक इसका इफेक्ट क्या हुआ है, तो सबसे पहली चीज है गौतम अदानी अब बिल्कुल भी टॉप के ट्वेंटी रिचेस्ट मैन में नहीं है, वो उस पायदान से नीचे खिसक चुके हैं। अदानी एंटरप्राइज की शेयर की बात करें तो छिहत्तर परसेंट के आसपास उसमें फॉल ऑलरेडी आ चुका है, तीन लाख करोड़ से ज्यादा की मार्केट कैप वो शेयर लूज कर चुका है। क्रेडिट सुइस ने कहा कि वो अदानी के बॉन्ड्स को बिल्कुल भी एक्सेप्ट नहीं करेंगे कंज्यूमर लोन के लिए। वहीं पे सिटी ग्रुप ने भी कहा कि वो भी इसको एंटी मान रहे हैं, उसको भी नेगेटिव रेटिंग्स को दे रहे हैं। वहीं फिच रेटिंग्स ने कहा कि नहीं, इससे कोई इंपैक्ट नहीं होने वाला है, और मूडीज ने भी कहा कि हम अपनी रेटिंग्स को यहाँ पे फेयर रख रहे हैं। तो कंफ्यूजन का माहौल बना हुआ है इन्वेस्टर के लिए, क्योंकि मूडी और मूडीज टॉप की सेकंड रेटिंग में आती है एस एंड पी के बाद में, फिच भी कहीं ना कहीं बहुत ही इंपॉर्टेंट रेटिंग है, क्रेडिट सुइस बड़ा इंपॉर्टेंट ग्रुप है, तो लोग कंफ्यूज हैं क्या किया जाए। वीडियो को पूरा देखिए, सारी कंफ्यूजन दूर करूंगा, मेरा प्रॉमिस आपके लिए। सबसे पहले इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ये समझ लें, जो लोग नहीं जानते कि ये हुआ क्या है, क्या इशू है, माजरा क्या है, what this issue is all about. उन्होंने अठासी सवाल दर्ज किए और कहा कि ये इतिहास का सबसे बड़ा कॉर्पोरेट फ्रॉड है, जिसकी वजह से कुछ ही घंटों के अंदर अंदर माहौल बदला और स्टॉक्स लगातार गिरने लगे। इसके जवाब में अदानी ने कहा कि ये सब बोगस है, बकवास है और इसकी इंटेंशंस बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि एफ पी ओ के बिल्कुल ठीक पहले इसकी टाइमिंग के ऊपर भी डाउट किया गया। और अदानी ने कहा कि जो अठासी सवाल उन्होंने पूछे हैं उसमें से साठ से ज्यादा सवाल तो पहले ही वो पब्लिक फोरम में आंसर कर चुके हैं, कोर्ट में पहले ही रिप्लाई कर चुके हैं, तो ये कुछ नया नहीं है, है ना। वही हिंडनबर्ग ने कहा कि वो पिछले तीन साल से रिपोर्ट बना रहे थे, अरे तीन साल में ही दो हज़ार बीस के बाद ही अदानी के स्टॉक्स ने आसमान छुआ था और तीन साल में ही वो उसके पीछे पड़ गए थे, तो कहीं ना कहीं क्लैश ऑफ कॉन्फ्लिक्ट है भी। आगे बढ़ते हैं, देखते समझते हुआ क्या। इसमें आग में घी डालने का काम किया क्रेडिट सुइस ने, जब उसने कहा कि भाई हम तो बिल्कुल भी इसकी इन्वेस्टमेंट्स को ऐसे बॉन्ड्स को हम कोलेटरल नहीं लेंगे, और ये एक स्विट्जरलैंड बेस्ड इन्वेस्टमेंट बैंकिंग है और जो बहुत ही रेपुटेड है। वहीं इसमें मूडीज ने कहा कि नहीं, हम लोग इसको वैलिड करते हैं, अदानी पोर्ट्स और अदानी ग्रीन एनर्जी और अदानी ट्रांसमिशन की रेटिंग्स उन्होंने चेंज नहीं किया। फिच ने भी इंपैक्ट नहीं बताया कि इसकी रेटिंग पे कोई इंपैक्ट नहीं हुआ, उन्होंने भी इसको पॉजिटिव कहा। अब बात करते हैं कि ये है कौन, who is Nate Anderson, who is Nathan Anderson. दोस्तों एक टाइम पे कहा जाता है कि ये शायद एम्बुलेंस ड्राइवर थे और क्वालिफिकेशन से सी एफ ए हैं, एक क्वालिफाइड फाइनेंशियल एनालिस्ट है, और ये ऐसी कंपनीज के पीछे पड़ते हैं, ऐसी कंपनीज के एनालिसिस करते हैं जिनमें कुछ फ्रॉड चल रहा होता है, फिर वहां पे अपनी एक शॉर्ट सेलिंग की पोजीशंस बनाते हैं। ध्यान रखिएगा, he is a short seller. Short seller वो इंसान है जो बाजार में पहले बेच के भी ट्रेड कर सकता है, मतलब उसको लगता है कि एक उसका एक एंटिसिपेशन होता है कि बाजार में शायद बाजार गिरने वाला है, भाव गिरने वाला है, है ना, उस स्टॉक का, उस कंपनी का, उस इंडेक्स का जहां वो ट्रेड कर रहा है।
नितिन एंडरसन ने को लगा कि भाई ये भाव ज्यादा है, खराब है, तो ये उसमें उन्होंने शॉर्ट पोजीशन बनाई, short selling, right. Naked short selling U S में लीगल है, इंडिया में नेकेड शॉर्ट सेलिंग इलीगल है, राइट। शॉर्ट सेलिंग की पोजीशन इन्होंने क्रिएट की और बाद में एक research report, Hindenburg research report against the Adani, एक बड़े खतरनाक टाइटल के साथ में एक रिपोर्ट को सामने लाया गया, जिसकी वजह से बाजार में हाहाकार मची और स्टॉक पचहत्तर परसेंट, छिहत्तर परसेंट से ज्यादा गिर गए। तो यहां पे पैसा बनाया नितिन एंडरसन ने, जो पांच लोगों की कंपनी है जिसकी क्रेडिबिलिटी के ऊपर सवाल उठाए जा सकते हैं। मैं यहाँ पे कुछ नहीं कहना चाहूंगा, ये डिसीजन आपके ऊपर छोड़ने वाला हूं कि क्या आपको पांच लोगों की अदना सी कंपनी के ऊपर में ट्रस्ट करना चाहिए या आपको ट्रस्ट करना चाहिए आपके दिग्गज उद्योगपति के ऊपर। मैं बिल्कुल भी फेवर नहीं कर रहा हूं और इस वीडियो को बनाने के लिए मुझे भी पैसा नहीं मिला गाइस। हो सकता है लोग मुझे बाद में बोलेंगे कि पैसा मिला है क्या, कोई पैसा नहीं मिला यार, ठीक है ना। मेरा फर्ज बनता है कि अगर हमारे हिंदुस्तान की एक टाइम पहले, कुछ दिनों पहले कुछ दिनों पहले अगर एक ऐसी कंपनी जो मुझे बहुत शानदार दिखाई दे रही थी, हर तरह के पोर्ट्स की बात करें, एयरपोर्ट्स की बात करें, एनर्जी की बात करें, सरकार के रिलेशंस की बात करें, तो कहीं ना कहीं अदानी की बातें आ रही थी। ऑल ऑफ ए सडन एक रिपोर्ट ने सब कुछ खराब कर दिया। ऐसा नहीं होना चाहिए। हमें एज एन इन्वेस्टर ये सोचना चाहिए कि क्या सही है क्या नहीं। डॉक्टर विवेक बिंद्रा ने भी हाल फिलहाल एक न्यूज चैनल के ऊपर में कोटेशन दी और उन्होंने इस ग्रुप को, हिंडनबर्ग रिसर्च को चील, कौवे और गिद्ध से भी ज्यादा खतरनाक बताया। उन्होंने कहा कि चील, कौवे, गिद्ध तो कहीं ना कहीं मरे हुए जानवर का मांस खाते हैं, बट ये पहले कंपनी को मारते हैं, फिर इसको नोचते हैं, फिर इसका शिकार करते हैं। उन्होंने यहां तक कह दिया। डॉक्टर विवेक बिंद्रा को सब जानते हैं, हम सब उनकी रिस्पेक्ट करते हैं और वो उनकी जो नॉलेज है, जो कॉर्पोरेट वर्ल्ड को लेकर जो नॉलेज है, उसके ऊपर कोई सवाल नहीं उठाया जा सकता। तो कहीं ना कहीं अगर हम देखें तो बड़े दिग्गज लोग क्या कह रहे हैं, वो कहीं ना कहीं यहाँ कह रहे हैं कि आपको ब्लाइंडली किसी की बात पे बिलीव नहीं करना। वो ये नहीं कह रहे कि आपको अदानी ग्रुप के शेयर्स को बाय करना चाहिए या सेल करना चाहिए। हो सकता है प्राइसेस बढ़े हुए हो, हो सकता है पी महंगी हो, हो सकता है प्राइसेस इन्फ्लेटेड हो। कौन ऑपरेट कर रहा था, कहां से ऑपरेट कर रहा था, इसको प्रूव जब तक नहीं किया जा सकता, जब तक कोर्ट में ये चीज डिस्कस नहीं होगी, जब तक कोर्ट नहीं कहेगा कि हाँ ये शेयर्स का मैनिपुलेशन अदानी ही कर रहे थे, तब तक आपको डरने की जरूरत नहीं है। अगर मैं आपके ऊपर सवाल उठाऊं, जब तक आप उसको प्रूव नहीं करेंगे कि मैं सही हूं आप गलत है, तब तक कंक्लूजन क्या निकल के आएगा, है ना। तो यहाँ पे कैट फाइट है अदानी और हिंडनबर्ग के बीच में। ये कैट फाइट कौन जीतने वाला है ये तो समय बताने वाला है, बट एज एन इन्वेस्टर हमें क्या करना चाहिए, आगे बढ़ते हैं। ये हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट, हिंडनबर्ग का जो एक्सीडेंट हुआ था नाइनटीन थर्टी सेवन में, जहां पे कुछ पैंतीस से ज्यादा लोग मारे गए थे एक एयर बलून के अंदर में, एक एयरशिप था और उसको एक मैन मेड कैलेमिटी के लिए जाना जाता है और इसी के नाम पे इंस्पायर होके इस ग्रुप ने इसका नाम हिंडनबर्ग रिसर्च कहा था। इन्होंने कहा कि जो भी कॉर्पोरेट वर्ल्ड में मैन मेड कैलेमिटीज है, मैन मेड फ्रॉड्स हैं, हम उनको एक्सपोज करेंगे। तो यहाँ पे फाइनेंशियल इंटरेस्ट इन लोगों का रहता है। दोस्तों आपके सामने सत्रह कंपनीज हैं जो उनकी वेबसाइट पे लिस्टेड है, मैं सबके नाम नहीं लूं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। जहां पे जब जब हिंडनबर्ग ने एक रिसर्च रिपोर्ट जारी की है, वहीं पे इन्होंने पैसा बनाया शॉर्ट सेलिंग करके। बट शायद आप नहीं जानते कि हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट फेल भी हुई है और वो फेल हुई है चार मरतबा अभी तक। Out of twenty one they have failed four times and where the failed was Microvision Technologies Inc, Ormet Technologies and Bloom Energy. यहां पे उनको मुंह की खानी पड़ी, बहुत मोटा नुकसान उनको हुआ था। ये उन्होंने अपनी वेबसाइट पर नहीं डाला। तो मैं आपसे जानना चाहूंगा दोस्तों, अगर कोई इंसान अपनी वेबसाइट पे सब कुछ अच्छा अच्छा ही बता रहा है और खराब नहीं बता रहा, तो क्या आप उसकी इंटेंशन पे डाउट करेंगे या नहीं करेंगे? Please comment it right now. क्या आपको ये मालूम था? Please comment it right now कि क्या आपको मालूम था कि वो चार बार फेल भी हुए? तो आउट ऑफ ट्वेंटी वन अगर they have failed four, still their accuracy is eighty percent, still they are eighty percent accurate. तो मैं ये नहीं कहूंगा कि वो फेल हो जाते हैं हर बार में, वो पास भी होते हैं। ये हमें देखना है कि वो सही है या गलत है। अगर बात करें हम अदानी की या बाकी जिस भी कंपनीज की बात करें या ये सत्रह कंपनीज की बात करें, शायद इनकी कद काठी अदानी के बराबर की नहीं है। अदानी एक एम्पायर है, अदानी एक बिजनेस हाउस है, राइट। बहुत सारे बिजनेस वो रन करते हैं। यहाँ पे जो भी कंपनीज ये इंडिविजुअल कंपनीज थी जिसके अगेंस्ट में ये बिजनेसेस जो रन हो रहे थे, जिसके अगेंस्ट में रिपोर्ट्स आई, तो यहाँ पे नुकसान इंडिविजुअल्स को हुआ था, यहाँ पे एक ग्रुप को हो रहा है, एक कॉन्ग्लोमरेट को हो रहा है, राइट। सबके मन में सवाल है कि क्या अदानी के स्टॉक्स फेयर वैल्यूएशन में मिल रहे हैं। अगर हम बात फंडामेंटल्स की बात करें, अगर हिंडनबर्ग रिसर्च रिपोर्ट की बात करें, उन्होंने कहा कि कोई भी स्टॉक फेयर वैल्यूएशन पे नहीं है, तो क्या वो अब फेयर वैल्यूएशन पे आ गए? इसके लिए मैंने एक मॉडल का यूज किया है जिसको हम कहते हैं three median of three historical models, जिसमें पहला मॉडल था फेयर वैल्यू कैलकुलेट किया था ये median E V oblique EBITDA model के थ्रू, और दूसरा क्या था median E V versus sales model के थ्रू, और थर्ड क्या था median prices versus sales model के थ्रू। तो इन तीनों मॉडल को यूज करके जो बहुत हिस्टोरिकल मॉडल्स हैं, मैंने एक फेयर वैल्यू इसकी स्टॉक्स निकालने की कोशिश की। पहले बात करते हैं अदानी एंटरप्राइज की। तो अदानी एंटरप्राइज की जो फेयर वैल्यूएशन है वो ग्यारह सौ अठहत्तर रुपये one one seven eight one one seven zero के आसपास में है। ये मैंने थर्ड फेब को मैंने ये वीडियो शूट करना स्टार्ट किया था, उस दिन की वैल्यूएशन है। हो सकता है वीडियो आपके पास में पाँच छह सात आठ तारीख को है, उसके लिए माफ कीजिएगा, बट ये प्राइस कहीं ना कहीं इसके आसपास है, फेयर वैल्यूएशन है। ये मेरा टेक्निक नहीं है, ये हिस्टोरिकल टेक्निक है, आप इस पर बिलीव करें या ना करें आपके ऊपर है। बट उसके हिसाब से अदानी एंटरप्राइज अभी भी चौंतीस परसेंट के प्रीमियम पे है। बाइंग सेलिंग एडवाइस नहीं है, ध्यान दीजिएगा। अदानी गैस, ये डेटा कहीं नहीं मिलने वाला, अगर आप इससे वाकिफ है वेरी गुड, नहीं अगर आपको पसंद आ रहा है तो प्लीज लाइक कीजिए। अभी मुझे आपके कमेंट चाहिए, I want this video to get at least five thousand likes, at least five thousand likes, I want this video to go viral. आपकी हेल्प, आपके सपोर्ट के बिना नहीं हो सकता, मुझे आपका सपोर्ट चाहिए। चैनल को सब्सक्राइब किया, सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन प्रेस कीजिए ताकि ऐसी इंफॉर्मेशन आपको मिलती रहे। अदानी गैस की जो intrinsic value that is four seventy one और fair value basically that is four seventy one, और उसका जो प्राइस है कहीं ना कहीं टू फोर्टी फाइव परसेंट अभी भी इन्फ्लेटेड दिखाई दे रहा है। अगर बात करें अदानी ट्रांसमिशन की तो उसका भाव बनता है चार सौ तेरह रुपए नब्बे पैसे के आसपास में, और वो भी दो सौ उनतालीस परसेंट के आसपास इन्फ्लेटेड दिखाई देता है। अदानी रिन्यूएबल ग्रीन एनर्जी की बात की जाए तो इसका भाव सत्रह सौ सत्तर के आसपास में बनता है, ये फोर्टी सेवन परसेंट डिस्काउंट पे आपको मिल रही है as per this model, this is not my model, right. अगर अदानी पोर्ट्स लॉजिस्टिक्स की बात की जाए तो इसका जो भाव जो बनता है, जो फेयर वैल्यू बनती है that is eight forty one rupees, और अभी ये आ, कुछ फोर्टी वन परसेंट के डिस्काउंट पे अवेलेबल है, राइट। अदानी पावर की अगर बात की जाए तो इसका जो फेयर वैल्यू बनती है जो दो सौ सात रुपए के आसपास की बनती है, ये भी सात परसेंट के डिस्काउंट पे अवेलेबल है। विल्मर की अगर बात की जाए तो यहाँ बहुत स्थिति बड़ी डेंजरस है, बट अभी रिसेंटली I P O आया था और एफ एम सी जी की बड़ी अच्छी कंपनी है अदानी की। यहाँ पे सैंतालीस रुपीज का इसका प्राइस फेयर वैल्यू आंका गया इस मॉडल के हिसाब से। मेरी कैलकुलेशन बिल्कुल भी नहीं guys, it is as per the famous historical models. ये मॉडल क्या है, इसके ऊपर वीडियो चाहिए तो सेपरेट वीडियो इसके ऊपर जरूर बनाऊंगा। यहाँ पे इसको माना जा रहा है कि सेवन फोर्टी सिक्स परसेंट अभी भी इन्फ्लेटेड है प्राइस। दोस्तों वीडियो में प्लीज बने रहें, बहुत ही जबरदस्त चीज आपके लिए लेके आने वाला हूँ। पर आगे बढ़ते हैं, समझते हैं आपका नेक्स्ट सवाल कि क्या stock market क्रैश करेगा अदानी के इस क्लैश जो हिंडनबर्ग के साथ हो रहा है उसकी वजह से। दोस्तों stock market अपने आप में बहुत बड़ी एंटिटी है, बहुत बड़ी चीज है। एक अदानी, एक सत्यम कंप्यूटर्स, एक विप्रो, एक इंफोसिस या कोई भी बड़ी कंपनी बाजार को एक टाइम के लिए इफेक्ट कर सकती है, हमेशा के लिए नहीं। अगर आप इतिहास में भी जाने की कोशिश करेंगे तो जितने भी बड़े फ्रॉड हुए, स्कैम हुए, हर्षद मेहता की बात हो, केतन पारिख की बात हो या किसी की भी बात हो, या सत्यम स्कैम की बात हो, किसी की भी बात हो, मैं अदानी को स्कैम नहीं कह रहा हूं क्योंकि जब तक वो प्रूव नहीं हो जाता तब तक हम उसको स्कैम नहीं कह सकते। हो सकता है ये हमारे खिलाफ एक साजिश हो, हो सकता है अदानी ग्रुप के खिलाफ साजिश हो, क्योंकि एक कंपनी जो पूरे वर्ल्ड में अपना झंडा गाड़ रही हो, हिंदुस्तान का जो नक्शा है वो चेंज हो रहा है। We are getting into the third aggressive economy of the world. दोस्तों ये एक साजिश भी हो सकती है, ये भी एक व्यू पॉइंट हो सकता है। बहुत सारे लोगों ने इसको साजिश भी करा रखा है, मैं नहीं कह रहा हूं, हो सकता है ये साजिश हो, क्योंकि जहां हिंदुस्तान वर्ल्ड की फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी हो चुका है, थर्ड लार्जेस्ट बनने वाला है, हम इन उद्योगपति के कंधों पे ही थर्ड फोर्थ फिफ्थ बनने वाले हैं। आप समझ के देखिए इनका सपोर्ट फंक्शन बहुत जबरदस्त रहने वाला है। तो यहाँ पे क्या एक कंपनी stock market को हमेशा के लिए क्रैश कर देगी? नहीं। My answer is no, you decide your answer. दोस्तों क्या बैंक्स कोलैप्स कर जाएंगे? चलिए निर्मला ताई की बात करते हैं। निर्मला ताई ने क्या कहा थर्ड फरवरी को जब मैं वीडियो को शूट कर रहा हूं, S B I L I C exposure within permitted limits, markets well regulated, Nirmala Sitharaman on Adani Hindenburg group. नीचे पढ़िए, नीचे क्या कहते हैं, Finance Minister Nirmala Sitharaman on Friday said she did not expect the ongoing controversy around Adani Group to affect investor confidence as India's banking system is sound and the financial markets are well regulated. ये मैं नहीं कह रहा हूं, ये हमारे देश के वित्त मंत्री कह रहे हैं। बिजनेस टुडे की अगर बात की जाए तो इन्होंने भी कहा कि Adani group chairman Gautam Adani told India Today that exposure of Indian banks in the conglomerate total lending is only thirty two percent. मतलब हिंदुस्तान के बैंक्स का सिर्फ बत्तीस परसेंट उनके पास में, बाकी सारी लेंडिंग बाहर से है, तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है। एस बी आई ने भी एक स्टेटमेंट इशू किया है, एल आई सी ने भी स्टेटमेंट इशू किया है, बहुत सारे पॉजिटिव चीजें इसके बारे में आ रही हैं। दोस्तों अगले कुछ सवाल हैं, which are the best stocks in Adani group, जो आपको मैंने कहा था हम प्रॉमिस करेंगे वीडियो के लास्ट में आते आते हम उसको बाय करना है खरीदना है आपके ऊपर छोड़ने वाला हूं। क्या हमें ब्लू चिप्स पर ट्रस्ट करना चाहिए, इसके ऊपर डिस्कस करने वाले हैं। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एक्सेल शीट आपके लिए बनाई दोस्तों, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको कहीं नहीं मिलने वाली है। दोस्तों इस शीट को बड़े ध्यान से देखिए, बड़ी इंपॉर्टेंट है, बड़े ध्यान से आपके लिए बनाई है और ये शीट शायद ही आपको कहीं मिले।
कंप्लीट डेटा एक शीट के अंदर में है। मैंने इसमें कुछ डेट्स डाली हैं। डेट ऑफ हिंडनबर्ग जो रिसर्च रिपोर्ट है that is twenty four January, high कब हाई लगा ट्वेंटी थर्ड जनवरी को, उसके आसपास हर स्टॉक्स की बात की है, अदानी एंटरप्राइज लेकर अदानी विलमार तक की बात की है। लास्ट थ्री कॉलम्स के ऊपर ध्यान दीजिएगा। कंपनी के अंदर में अगर डेट की बात करें कंपनी के ऊपर, सपोज अदानी एंटरप्राइज से हम स्टार्ट करते हैं, ट्वेंटी फोर्थ जनवरी का इसका हाई था थ्री फोर फाइव एट और इफेक्टिव फॉल टिल डेट अभी तक दो हज़ार पाँच सौ तेरह रुपए का फॉल इसमें आ चुका है और कंपनी कम से कम सेवेंटी थ्री परसेंट टूट चुकी है as on third Feb. Current debt company के ऊपर forty one thousand ninety one crore का है, debt to equity ratio one point three one है, मार्केट का one lakh eighty thousand crore rupees, industry P thirty three point nine, stock P one fifty, मतलब अभी भी शायद स्टॉक महंगा दिखाई देता है। तो अगर ये इंडस्ट्री पी और स्टॉक पी के फॉर्मूले में अगर जाने की कोशिश करें तो स्टॉक अभी भी सेवेंटी सेवन परसेंट महंगा है, ये यहाँ से सेवेंटी सेवन परसेंट भी फॉल कर सकता है as per the calculations. Adani total gas की बात की है तो कंपनी के ऊपर में करंट डेट बारह सौ तीन करोड़ के आसपास का debt to equity ratio point four five है, which is very very comfortable. Industry का पी इलेवन पॉइंट नाइन का है, बट स्टॉक का पी थ्री सिक्सटी एट का है, which is which makes this company ninety six percent costly. अभी भी ये भाव महंगा दिखाई देता है। अदानी ट्रांसमिशन की बात की जाए तो कंपनी में तैंतीस हजार छह सौ करोड़ का डेट है, debt to equity ratio three point one six है, which is very high. और कंपनी के अगर मार्केट कैप की बात करें तो एक लाख पचपन हजार करोड़ के आसपास की मार्केट कैप है। इंडस्ट्री भी बीस का है, स्टॉक का पी एक सौ इक्यासी रुपए का है। यहाँ पे भी अठासी परसेंट का डाउनफॉल एक्सपेक्ट किया जा सकता है। अदानी ग्रीन की बात की जाए तो यहाँ पे दोस्तों ये वीडियो डिलीट हो सकती है, प्लीज अभी तक डाउनलोड नहीं किया डाउनलोड कर लीजिए। अदानी ग्रीन की अगर बात करें तो मार्केट कैप एक लाख अड़तालीस हजार करोड़ का है, कंपनी में debt to equity ratio seven point seven का है, बावन हजार करोड़ का डेट है, इंडस्ट्री का भी बीस का है, स्टॉक का पी टू सेवेंटी टू का है, which is which makes is very high, ninety two percent तक स्टॉक गिर सकता है। अदानी पोर्ट्स की अगर बात करें तो debt to equity ratio one point zero four है, एक लाख करोड़ की मार्केट कैप है, पच्चीस का पी इंडस्ट्री का है, स्टॉक का पी बीस का है, which makes this under valued. तो कहीं ना कहीं पच्चीस से तीस परसेंट का इसमें राइज देखने को मिल सकता है। अदानी पावर की बात करें तो one point eight seven debt to equity ratio है, पैंतालीस हजार करोड़ का डेट इस कंपनी के ऊपर भी है, सेवेंटी फोर थाउजेंड करोड़ की कंपनी है, स्टॉक का पी सेवन का है, इंडस्ट्री का पी ट्वेंटी पॉइंट थ्री के आसपास का है, तो कंपनी कहीं ना कहीं यहाँ से एक सौ अस्सी से दो सौ परसेंट का एक राइज देखने को मिल सकता है। अदानी विलमार की अगर बात करें तो यहाँ पे थोड़ी कंसर्न है, debt to equity ratio point four है, तीन हजार करोड़ का डेट है कंपनी के ऊपर में, इंडस्ट्री का पी फोर्टी का है, स्टॉक का पी सेवेंटी फोर का है, तो ये कंपनी कहीं कहीं ना कहीं फोर्टी सिक्स परसेंट और डिस्काउंट हो सकती है। दोस्तों ये वो शीट थी जो मैंने कैलकुलेशन करने की कोशिश की, अपनी जितनी भी समझ थी, मैं गलत भी हो सकता हूँ, आपको ये इसमें कुछ गलती दिख रही हो तो मुझे प्लीज कमेंट सेक्शन में कमेंट जरूर करके बताइएगा, उसको मैं सुधारने की पूरी कोशिश करूंगा। दोस्तों सवाल खड़ा होता है कि क्या ऐसे शेयर्स को बेच देना चाहिए या इसमें एवरेज करनी चाहिए। जो ब्लू चिप कंपनीज होती हैं उनमें अगर कोई न्यूज रूमर की तरह अगर साबित होती है तो वो कंपनी बहुत जल्दी से रिबाउंड करती है, और रूमर अगर गलत निकलते हैं तो स्टॉक फिर आपके हाथ में नहीं आएगा, ये ध्यान रखना। आपको ये देखना है कि क्या अदानी ग्रुप एक छोटी सी कंपनी है, एक ऑर्गेनाइजेशन है, एक कॉन्ग्लोमरेट है, यहाँ पे बहुत सारे बिजनेसेस एक कंपनी के अंडर में चल रहे हैं, ग्रुप के अंडर में चल रहे हैं। क्या ये बिजनेसेस मेरी आपकी जिंदगी से जुड़े हैं? क्या ये बिजनेसेस इंडस्ट्री से जुड़े हैं? क्या ये बिजनेसेस देश की ग्रोथ से जुड़े हुए हैं? क्या इसका उसमें रोल है? आपको यहाँ देखना है। अगर आपको लगता है कि यहाँ पे एक सच्चाई है, तो आपको इसको होल्ड करना चाहिए। एवरेज करे या नहीं करे, मेरे हिसाब से एक बाउंस बैक इसमें जरूर देखने को मिलेगा। और जैसे ही अदानी की एक क्लैरिफिकेशन आएगी कि भैया ये सब गलत था और कहीं ना कहीं आ, उनकी अगर शॉर्ट पोजीशन अगर कवर होने लगी है, और मान लीजिए जैसे उन्होंने शॉर्ट सेलिंग की है, यू एस में शॉर्ट स्क्वीज भी होता है, अगर शॉर्ट स्क्वीज होने लगा तो बाजार के भाव ऊपर भी चलने लगेंगे। यहाँ पे चीजें अलग एंगल से देखनी पड़ेंगी, आपका अपना एक नजरिया हो सकता है। मैं यहाँ पे एवरेज करने के लिए आपको बिल्कुल भी नहीं कहूंगा। हो सकता है स्टॉक थोड़ा और फॉल करे, हो सकता है स्टॉक कम से कम एक महीने के आसपास और ऐसे ही गिरते रहें या एक रेंज में चले जाएं। तो आपको कहीं ना कहीं टेक्निकल एनालिसिस का सहारा लेना होगा, उसको सीखना आना चाहिए। फंडामेंटल्स हमेशा सही नहीं होते, हमेशा खराब भी नहीं होते। ऐसे टेक्निकल्स हमेशा सही और खराब नहीं होते, बट अगर आप दोनों को ब्लेंड करके एक डिसीजन लेंगे तो शायद कहीं ना कहीं आप स्टॉक्स को ले सकते हैं। अदानी पोर्ट की बात करें, अदानी पावर की बात करें तो कहीं ना कहीं फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनी दिखाई देती है, अच्छा बिजनेस होल्ड करती दिखाई देती है। Adani Enterprise is a flagship company of Adani group, तो मेरे हिसाब से यहाँ पे इसको बचाने का पूरा प्रयास किया जाएगा। तो यहाँ पे अगर अच्छे स्टॉक इतने सस्ते भाव पे अगर मिल रहे हैं और और भी सस्ते भाव पे अगर आपको मिले, तो मेरे हिसाब से आपको एक हल्का सा अपना एक stock market में वैसे भी आप ऑप्शंस खेल के बहुत गैम्बलिंग करते हैं, थोड़ी सी गैम्बलिंग इन्वेस्टमेंट के नाम पे करके देखिए, शायद आपके सितारे बदल जाए, आपके शायद किस्मत बदल जाए। यहाँ पे हो सकता है बहुत से लोग ट्रोल करेंगे कि गिरते शेयर्स को क्यों खरीद रहे हो भाई, catching the fire falling knives. दोस्तों मैं आप सब लोगों से कहना चाहता हूँ कि आप डेली बाजार में उठते हैं, आते हैं, नौ बजते ही ऑप्शंस का ट्रेड लगाते हैं, आपको पता नहीं ऑप्शंस क्यों चल रही हैं, है ना। मैं ये नहीं कहता ऑप्शंस ट्रेडिंग खराब है, अगर आपको आती है तो कीजिए, बहुत अच्छी बात है। अगर आपको नहीं आती तो ऑप्शंस में आप पूरा प्रीमियम खराब करने के लिए तैयार बैठे होते हैं। आप सोचते हैं मैं दस हजार तक का लॉस देख लूंगा, मैं बीस हजार का लॉस देख लूंगा, पचास हजार लाख, सबकी सबकी अपनी कैपिटल है, अपना अपना रिस्क एपेटाइट है। तो आप जितना लॉस वहां देख सकते हैं, मेरी आपसे रिक्वेस्ट है उतने उस लॉस को जीरो समझ के आप अदानी ग्रुप में इन्वेस्ट कीजिए। शायद ये आपकी लाइफ का एक अच्छा टर्निंग पॉइंट भी हो सकता है। There are fair chances, there fifty fifty chances, I mean I would say sixty percent या seventy percent bright chances, thirty percent chances डूबने के। डूबने में भी जीरो नहीं होगा जैसे ऑप्शन में जीरो हो जाता है। There is no zero hero trade. यहाँ पे अदानी स्टॉक्स ऑलरेडी जीरो पे खड़े हुए हैं, तो यहाँ पे एक बाउंस होने के चांसेस हैं। Decision is finally yours. I am not recommending to buy or sell Adani stocks. ये डिसीजन फाइनली आपको होना चाहिए, but I tried my best to pull out the details which you wanted. शायद इस वीडियो में आपको सब चीजें मिली होंगी जिसको आप ढूंढ रहे थे। कुछ और अपडेट चाहिएगा प्लीज कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइएगा। दोस्तों चैनल को अगर आप अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लीजिए। बहुत मेहनत लगती है वीडियोस को बनाने के लिए, डेटा को इकट्ठा करने के लिए, स्क्रिप्ट राइट करने के लिए, फिर उसके ऊपर आपको एक अच्छा सा वीडियो प्रेजेंट करने के लिए, ताकि आपको मजा आए, आपको इन्फॉर्मेशन सही मिले और सही जगह से मिले। ये कोशिश बड़ी इंपॉर्टेंट होती है गाइस, ये कोशिश मैं हमेशा से करता रहूंगा, बट उसके लिए मुझे आपका मोटिवेशन चाहिए। Please subscribe the channel right now, hit the bell notification so that you don't miss any of the notifications, and do not forget to subscribe my shorts channel which is full of information now. और आपका प्यार देने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। मिलते हैं किसी और इंटरेस्टिंग वीडियो के अंदर में। बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।